Hello everyone, welcome to OOkul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस फुल कोर्स और Indian Polity for UPSC, PCS and SSC exams को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। और पिछले लेक्चर में हम लोगों ने जो क्लास इलेवेंथ की NCERT that is Indian Constitution at Work है उसका चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट किया है, जो कि legislature के ऊपर है। और कल हमने बात की थी कि legislature क्या होता है और इंडियन legislature में या इंडियन पार्लियामेंट में हम कहें कि जिस तरीके से दो सदन है, ठीक है, टू हाउसेस हैं, उनके बारे में हमने बात की थी कि उनके सीट्स वगैरह किस तरीके से एलोकेट होती हैं, उनके जो मेंबर्स हैं उनका इलेक्शन किस तरीके से होता है, ये बात जानी थी। और थोड़ा सा हमने ये जाना था कि इंपॉर्टेंस क्या है, यानी कि दो सदन होने की ज़रूरत क्यों है और किस तरीके से सारी चीज़ें होती हैं। आज हम लोग बात करेंगे पार्लियामेंट के फंक्शंस को लेकर कि जो संसद है उसका क्या काम है, क्या रोल है और क्या उसके पास पावर्स यानी कि शक्तियाँ हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, हेल्पफुल लग रहा है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन वगैरह आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए, सवाल है कि what does the parliament do, parliament या संसद करता क्या है, ठीक है। What is the function of the legislature. Legislature जो है, यानी कि legislature मैंने आपको कल बताया था, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, विधायिका, ठीक है, कि विधायिका का क्या फंक्शन है ये जानना है। Do both houses of the parliament have similar functions और is there a difference in the powers of the two houses. तो क्या जो हमारे दो हाउसेज हैं, दो हाउसेज मतलब कौन कौन से हैं, लोकसभा एंड राज्यसभा, ठीक है, कि क्या लोकसभा और राज्यसभा के फंक्शन सिमिलर है, मतलब एक जैसे हैं, और इन दोनों की जो पावर्स हैं यानी कि जो इनकी शक्तियां हैं, क्या वो एक जैसी है या अलग है, या उनमें क्या अंतर है, ठीक है। तो इन्हीं सारे सवालों को लेकर आज हम लोग जो है डिस्कशन करेंगे और इन्हीं सारे सवालों का जवाब जो है आज हम जानेंगे, ठीक है। तो पहले देखते हैं, apart from law making the parliament is engaged in many other functions, let us list the functions of the parliament, ठीक है। तो लॉ मेकिंग यानी कि कानून बनाना तो संसद का एक काम है ही है, ये तो एक मुख्य काम है। इसके अलावा भी पार्लियामेंट जो है वो अदर फंक्शंस में भी क्या है, वो एंगेज्ड है, उसके कुछ और भी काम है। तो वो सारे के सारे फंक्शंस क्या है apart from the law making, वो भी हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहला फंक्शन जो है वो है लेजिस्लेटिव फंक्शन, ठीक है। देखिए लेजिस्लेटिव फंक्शन का मतलब क्या है, parliament enacts legislations for the country. Legislation is nothing but your law making only, ठीक है। तो ये तो मतलब सबसे पहला एक प्राइम फंक्शन है कि संसद का काम क्या है, कानून बनाना, ठीक है। तो despite being the chief law making body the parliament often merely approves legislation, ठीक है। ये बात को भी हमें थोड़ा सा समझना है कि हालांकि इसको माना जाता है एक लेजिस्लेटिव बॉडी है, एक लॉ मेकिंग बॉडी है, लेकिन पार्लियामेंट जो है वो सिर्फ लॉ बनाती नहीं है, वो लॉ को अप्रूव करती है। ठीक है, लॉ जनरली कौन बनाता है? The actual task of drafting a bill is performed by the bureaucracy under the supervision of the minister concern. ठीक है, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम बात करते हैं कि मान लीजिए कोई होम मिनिस्ट्री से संबंधित, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर होम मिनिस्ट्री से संबंधित अगर कोई बिल है तो वो बिल कैसे आएगा? सबसे पहली बात तो जो है यहाँ के जो सबसे बड़े मिनिस्टर होते हैं वो कौन होते हैं? कैबिनेट मिनिस्टर होंगे। ठीक है, यानी कि जो गृह मंत्री, मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स। अब उनके अंडर में जो पूरी की पूरी ब्यूरोक्रेसी होगी, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी मतलब जो यहाँ के जितने भी ऑफिसर्स वगैरह होंगे, जितने भी आईएएस ऑफिसर्स वगैरह होंगे और जो भी सेक्रेटरी वगैरह होंगे डिपार्टमेंट के, वो सारे मिलके बिल बनाएंगे अंडर दी सुपरविजन और under the guidance of the cabinet minister. ठीक है, तो जो बिल बनाया जाएगा वो इनके द्वारा बनाया जाएगा। The substance and even the timing of the bill are declared by the cabinet. ठीक है, कि सब्सटेंस क्या रहेगा, बिल की टाइमिंग क्या रहेगी, ये सब भी कैबिनेट द्वारा डिसाइड किया जाता है। No major bill is introduced in the parliament without the approval of the cabinet. तो ये आपको ध्यान रखना है, होम मिनिस्टर कौन है? कैबिनेट मिनिस्टर है। तो जो सारे के सारे जो बिल्स हैं वो जनरली क्या होते हैं, कैबिनेट द्वारा ही डिसाइड किए जाते हैं और कोई भी बिल जो है पार्लियामेंट में बिना अप्रूवल ऑफ द कैबिनेट के इंट्रोड्यूस नहीं होता है। Members other than ministers can also introduce the bill, but these have no chance of being passed without the support of the government. ठीक है, तो एक तो प्रकार के बिल ये हो गए जो कोई मिनिस्टर इंट्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, एक प्रकार के बिल ऐसे भी हो सकते हैं जो किसी और मेंबर द्वारा इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं जो मिनिस्टर्स नहीं है। ठीक है, उस तरीके के बिल्स को बोला जाता है प्राइवेट मेंबर्स बिल। ठीक, प्राइवेट मेंबर्स बिल, इसका मतलब ये बिल बाय, इसको आप लिखेंगे ऐसे, it is a bill introduced by a member, by a member who is not a minister. ठीक, क्योंकि देखिए ऑब्वियस सी बात है, अगर लोकसभा में किसी को बिल इंट्रोड्यूस करना है, बिल पेश करना है, तो उसके लिए वो लोकसभा का सदस्य तो होना ही चाहिए, ठीक है, मेंबर तो होना चाहिए। लेकिन जितने भी लोकसभा के सदस्य हैं उसमें से सारे के सारे मिनिस्टर नहीं होंगे, क्योंकि मिनिस्टर कौन होते हैं ये हमें पहले ही हम लोग जान चुके हैं। मिनिस्टर्स होते हैं सिर्फ जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं वो, ठीक है ना। मिनिस्टर्स का मतलब क्या है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, जिसमें तीन प्रकार के मिनिस्टर आते हैं, cabinet minister, minister of state और जो डिप्यूटी मिनिस्टर्स है वो। ठीक है, तो कोई ऐसा बिल भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है किसी भी मेंबर के द्वारा जो मिनिस्टर नहीं है, और उस तरीके के बिल को क्या बोला जाता है? उस तरीके के बिल को बोला जाता है प्राइवेट मेंबर बिल। ठीक है, लेकिन इस तरीके का कोई भी प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो पास होना इतना आसान नहीं है। ठीक है, क्योंकि जब तक गवर्नमेंट का सपोर्ट नहीं होगा, जब तक, क्योंकि गवर्नमेंट क्या है, government is basically the body which is having the majority in the house. ठीक है, तो अगर गवर्नमेंट का आपके पास सपोर्ट नहीं होगा तो आपका जो ये प्राइवेट मेंबर बिल है जनरली जिसने भी अगर ये इंट्रोड्यूस किया है तो इसके पास होने के चांसेस जो है वो बहुत ही कम है, ठीक है। नहीं होगा ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत कम चांसेस है। और आज तक के इतिहास में अगर हम उठा के देखेंगे तो बहुत कम इस तरीके के प्राइवेट मेंबर बिल्स वगैरह जो है वो इंट्रोड्यूस हुए हैं और वो पास हुए हैं, ठीक है। वो कौन कौन से हैं वो मैं आपको बाद में लिस्ट दे दूंगा पूरी, ठीक है। तो पहली चीज आप समझ गए कि लॉ मेकिंग या लेजिस्लेटिव फंक्शन है पार्लियामेंट का। दूसरा फंक्शन क्या है? दूसरा फंक्शन है control of executive and ensuring its accountability, कि जो एग्जीक्यूटिव है यानी कि एक तरीके से जो कहेंगे आप जो गवर्नमेंट है उसको कंट्रोल करना और उसकी अकाउंटेबिलिटी यानी कि उसकी जवाबदेही को सुनिश्चित करना, ठीक है। ये बात हमने पहले भी पढ़ी है कि एग्जीक्यूटिव क्या होती है। Executive is responsible to the to the legislature. तो ये यही बात है, ठीक है, कि एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल का मतलब वही हो गया कि उस पर कंट्रोल, एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल, और दूसरा एग्जीक्यूटिव की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करना। Perhaps the most vital function of the parliament is to ensure that the executive does not overstep its authority and remains responsible to the people who have elected them. ठीक है, कि ये एक बहुत ही वाइटल फंक्शन, बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है पार्लियामेंट का, ये इंश्योर करना, ये सुनिश्चित करना कि जो एग्जीक्यूटिव है, एग्जीक्यूटिव को अगर आप डाउट कर रहे हैं, आपको याद नहीं रह रहा है, तो ध्यान रखिएगा executive is nothing but the government, ठीक है, कि एग्जीक्यूटिव जो है वो अपनी अथॉरिटी को ओवरस्टेप ना करे और वो उन लोगों के प्रति रिस्पॉन्सिबल रहे जिन लोगों ने उनको चुना है। तो we shall discuss this function in greater detail later in this chapter. इसको हम थोड़ा सा बाद में और जाके इसी चैप्टर में आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम देख लेते हैं कि फाइनेंशियल फंक्शंस क्या है, ठीक है। Government is about spending a lot of money on various matters, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, गवर्नमेंट का मतलब क्या है कि वो बहुत सारे मुद्दों पे क्या कर रहा है, बहुत सारा पैसा खर्च कर रहा है। अब ये पैसा आएगा कहां से, where does this money come from, ठीक है, देखते हैं पैसा कहां से आएगा। Every government raises resources through taxation. एक चीज का ध्यान रखिएगा कि टैक्सेशन जो है, या फिर हम कहें जिसको टैक्स रेवेन्यू जो बोला जाएगा, टैक्स का जो राजस्व है, this is the income of the government, ठीक है, क्योंकि सरकार को जो भी पैसा मिल रहा है, यानी कि सरकार की जो भी अगर कमाई हो रही है वो कहां से होगी, सिर्फ और सिर्फ टैक्स के थ्रू, है ना। तो सरकार जो है अपने रिसोर्सेज को रेज करती है टैक्सेशन के through. However in a democracy legislature controls taxation and the way in which money is used by the government, ठीक है, कि अगर कोई भी टैक्स संबंधी मामले हैं, ठीक है, तो उसको सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट नहीं ले सकती है, उसको पार्लियामेंट की उस पर जो है रजामंदी होनी चाहिए, पार्लियामेंट का कंट्रोल होना चाहिए, और किस तरीके से वो पैसा खर्च किया जाएगा गवर्नमेंट द्वारा वो भी पार्लियामेंट में ही डिसाइड होता है। If the government of India proposes to introduce any new tax, it has to get the approval of the Lok Sabha. यही बात मैं आपको समझा रहा हूं कि लोकसभा में संबंधित इस तरीके के बिल्स वगैरह होने चाहिए, और इस तरीके के जो बिल्स वगैरह होते हैं उनको बोला जाता है फाइनेंशियल बिल्स, ठीक है, यानी कि वित्तीय विधेयक।
The financial powers of the parliament involve grant of resources to the government to implement its programs. ठीक है कि फाइनेंशियल पावर क्या है पार्लियामेंट की, वो ये करेगी कि जितने भी रिसोर्सेज वगैरह हैं वो सरकार को जो भी रिसोर्सेज चाहिए अपने प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए, लागू करने के लिए, वो रिसोर्सेज ग्रांट करेगी सरकार को। कौन करेगी? पार्लियामेंट। ठीक, तो the government has to give an account to the legislature about the money it has spent and resources that it wishes to raise. ठीक है, और सरकार को जो है legislature में ये चीज बतानी होती है कि उनको कितना पैसा चाहिए, ठीक है, मतलब कितने रिसोर्सेज की जरूरत है, कितना पैसा उन्होंने खर्च किया है किसी भी प्रोग्राम में, किसी भी पॉलिसी वगैरह को इंप्लीमेंट करने में, तो ये सारी चीजें जो है वो सरकार को बतानी पड़ती है। तो यहां से आप समझ सकते हैं कि जवाबदेही जो है वो सुनिश्चित की जा रही है। The legislature also ensures that the government does not misspend और ओवर स्पेंड। ठीक है, legislature जो है वो ये भी सुनिश्चित करता है कि सरकार जो है वो मिस स्पेंड ना करे, मतलब कहीं गलत जगह पैसा ना लगाए और ओवर स्पेंड ना करे, यानी कि जितनी जरूरत है उतना खर्चा करे, ज्यादा खर्चा जो है वो ना करे। इस तरीके इसको कैसे कंट्रोल किया जाता है? This is done through the budget and annual financial statement. ठीक है, बजट वगैरह क्या होता है कि बजट में सरकार बताती है कि हमारा इस साल का बजट इतना है, हमारा इस साल का बजट इतना है, हम इतना खर्चा जो है वो इस सेक्टर में करेंगे, इतना सेक्टर, इतना खर्चा डिफेंस में करेंगे, इतना खर्चा एग्रीकल्चर में करेंगे। तो ये सारा का सारा एक ओवरऑल पहले आपको चीजें जो है वो बतानी पड़ती है। ठीक है, आप किसी भी जगह पर जो है वो मिस स्पेंड और ओवर स्पेंड नहीं कर सकते। ठीक है, ये फंक्शन है। इसके बाद एक फंक्शन जो है that is again very important function जो है रिप्रेजेंटेशन। इसका मतलब क्या है? Parliament represents the divergent views of members from different regional, social, economic, religious groups of different parts of the country. Obviously बात है कि पार्लियामेंट की अगर हम बात करें, चाहे हम बात कर रहे हैं लोकसभा के सदस्यों की, चाहे हम बात कर रहे हैं राज्यसभा के सदस्यों की, चाहे लोकसभा के सदस्य जैसे डायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं आप और हमारे द्वारा, और फिर हम राज्यसभा अगर सांसदों की बात कर ले तो इनका इलेक्शन हालांकि इनडायरेक्टली तरीके से होता है एमएलएस के थ्रू, लेकिन एमएलएस को हम डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं। तो उसमें क्या है कि वो देश के हर कोने से वहां पर व्यक्ति होंगे। ठीक है, किसमें? जो हमारी पार्लियामेंट है उसमें, चाहे वो लोकसभा है चाहे वो राज्यसभा है, अलग अलग जाति अलग अलग धर्म से जुड़े हुए लोग होंगे, अलग अलग सोशल ग्रुप से, रिलीजियस ग्रुप से, इकोनॉमिक ग्रुप से जुड़े हुए लोग वहां पर होंगे। तो रिप्रेजेंटेशन जो है एक तरीके से आप कह सकते हैं कि पूरे के पूरे देश का रिप्रेजेंटेशन पार्लियामेंट में हो रहा है। ठीक है, इसके बाद एक फंक्शन और है, वो है डिबेटिंग फंक्शन। ये क्या है देखिए, the parliament is the highest forum of debate in the country. ये सबसे बड़ा ऐसा एक मंच है जहां पर डिबेट किया जा सकता है। There is no limitation on its power of discussion. उस पर डिस्कशन की पावर पर कोई भी लिमिटेशन या कोई भी पाबंदियां नहीं है। Members are free to ask on any matter without fear. Members जो है वो फ्री में चीजें जो है वो पूछ सकते हैं। ठीक है, इसके लिए बेसिकली एक सबसे बड़ा इंस्ट्रूमेंट है that is your question hour. ठीक है, यानी कि जिसको प्रश्नकाल बोला जाता है, जिसको लेकर अगर आप लोग न्यूज आजकल पढ़ रहे हैं तो आज के ही न्यूज में एक इस तरीके का मैटर आया है कि जो अभी मॉनसून सेशन स्टार्ट होने वाला है वहां पर क्वेश्चन आवर को हटा दिया गया है। ठीक है, वहां पर क्वेश्चन आवर नहीं रहेगा, तो उसको लेकर भी काफी ज्यादा मतलब विवाद वगैरह चल रहा है, क्योंकि क्वेश्चन आवर ही बेसिकली क्या है कि क्वेश्चन आवर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू जो भी सदस्य हैं, ठीक है, मतलब स्पेसिफिकली अगर हम बात करें जो विपक्ष वगैरह है वो सरकार से अलग अलग मुद्दों पर सवाल पूछते हैं, जिसको हमने बात की थी कि गवर्नमेंट या जो मेंबर्स या जो मिनिस्टर्स हैं they are responsible for all their acts of omission and commission. उसका मतलब यही है कि किसी भी मंत्री ने कोई काम किया है या नहीं किया है, उस पर अगर कोई भी और सांसद चाहे देश का ध्यान उस तरफ आकर्षित करना तो वो उसको किस तरीके से करते थे, प्रश्नकाल के दौरान प्रश्न पूछ के, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन आवर को यहाँ से हटाया जा रहा है इसको लेकर थोड़ा सा विवाद है, ठीक है, क्योंकि उसमें ये बोला जा रहा है कि this is very unconstitutional and undemocratic, क्योंकि डेमोक्रेसी में यही चीज़ है कि सब चीज़ें लोगों को पता होना जरूरी है। अब अगर आप क्वेश्चन आवर ही हटा देंगे तो वहां पर फिर मंत्रियों से सवाल कैसे पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, यहाँ पर आप इसको समझिएगा। This makes it possible for the parliament to analyse any और every issue that faces the nation, ठीक है। That is these discussions constitute the heart of the democratic decision making. यही बात है कि इस तरीके की जो डिस्कशंस वगैरह है वो डेमोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग का क्या करते हैं, एक हार्ट है, मतलब आप कह सकते हैं कि एक उसकी आत्मा है, एक उसकी जान है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं कंस्टिट्यूएंट फंक्शन क्या है। कंस्टिट्यूएंट फंक्शन क्या है, देखिए the parliament has the power of discussing and enacting changes to the constitution. संविधान में भी जो चेंज है, जो परिवर्तन है, वो पार्लियामेंट द्वारा लाया जा सकता है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट आर्टिकल 368 में दिया है, ये हम लोगों ने थोड़ा बहुत पहले बात की है, मैं कहूँगा डिटेल में काफी बात की है, लेकिन जो लोग सिर्फ और सिर्फ इस बुक को फॉलो कर रहे हैं, जो अगर हमारे कोई क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट्स हैं तो उनके लिए बता दूं आर्टिकल 368 जो है वो डील करता है अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, और उसमें किस तरीके से पूरा का पूरा अमेंडमेंट होता है, क्या उसकी पूरी की पूरी प्रोसीजर है। अगर आप लोग चाहें तो यहां पर Click करके आई बटन पे जो हमारा फुल कोर्स है उस पर आप ये चैप्टर, ये टॉपिक जो है वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। कंस्टिट्यूएंट पावर्स जो है दोनों हाउसेस की सिमिलर है। All constitutional amendments have to be approved by a special majority of both the houses. Special majority का मतलब यहां पर होता है two third of two third of present and voting और प्लस जो है वो हाउस के 50% ऑफ हाउस टोटल से ज्यादा भी होना चाहिए, ठीक है। ये होती है स्पेशल मेजोरिटी। इसके बाद इलेक्टोरल फंक्शंस की अगर हम बात कर लें तो इलेक्टोरल फंक्शन जो इनके हैं वो ये है कि parliament also perform some electoral function, जैसे कि प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव जो है वो भी पार्लियामेंट द्वारा ही किया जाता है। प्रेसिडेंट का इलेक्टोरल कॉलेज में कौन कौन होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्टोरल कॉलेज में कौन कौन होते हैं, ये भी सारी की सारी चीज़ें जो है हम बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। प्रेसिडेंट ऑफ द प्रेसिडेंट का इलेक्शन, वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन, ठीक है। और प्रेसिडेंट के इलेक्शन में तो स्पेसिफिकली हमने बात की है किस तरीके से वोट्स की वैल्यू वगैरह जो है वो काउंट की जाती है, पूरा का पूरा जो इलेक्टोरल कॉलेज है, ठीक है। तो अगर वो भी वीडियो आप लोगों ने अगर मिस किया है तो आप लोग यहाँ पर वापस से ऊपर आई बटन पर Click करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम जुडिशियल फंक्शंस की बात कर लें तो जुडिशियल फंक्शंस क्या है? The judicial functions of the parliament include considering the proposals for the removal of president, ठीक है। जो प्रेसिडेंट के बेसिकली इंपीचमेंट की प्रोसीजर है, यानी कि महाभियोग की प्रक्रिया, आर्टिकल 61 में मेंशन है, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट की जो रिमूवल है, जजेस of the high court, supreme court के जो जजेस वगैरह का रिमूवल है, वो सारा का सारा भी कौन कर सकता है? पार्लियामेंट। तो इसलिए पार्लियामेंट के जो इस तरीके की इंपीचमेंट की प्रोसीजर है, this has been defined as a quasi judicial function, ठीक है। क्वासी जुडिशियल क्यों है? इट्स लाइक जुडिशियल, क्योंकि एक तरीके से ये है तो जुडिशियल प्रोसीडिंग, लेकिन ये किसी जुडिशियल बॉडी द्वारा नहीं की जा रही है। It is being done by a body which is majorly you can say a legislative body, ठीक है। ये लॉ मेकिंग बॉडी है, लेकिन इस तरीके के जुडिशियल फंक्शन भी कर रही है। That is why impeachment is also sometime referred to as a quasi judicial act, ठीक है। चलिए, तो ये आप फंक्शन समझ गए पार्लियामेंट के क्या फंक्शंस है इनको। हालांकि अभी हम जब आगे जाके अपने इस कोर्स को, इस टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, अदर सोर्सेस हम इसको कवर करेंगे, तो वहां पर अभी हम और ज्यादा डिटेल में इन चीजों को समझेंगे। लेकिन फिलहाल I think यहाँ पर जितना बुक में दिया जा रहा है उसके अकॉर्डिंग आप चीजें जो है वो क्लियर कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद पावर्स ऑफ राज्यसभा की बात कर लेते हैं और लोकसभा की पावर्स की बात करेंगे और कुछ special powers of the Rajya Sabha जो है उनकी भी बात हम यहाँ पर करेंगे। देखिए, as discussed above the functions that are performed by the parliament in general, ठीक है, वो तो हमने बात कर ली। However in the bicameral legislature there is some difference between the powers of the two houses. तो सबसे पहला जो सवाल वहां पर पूछा गया था कि क्या दोनों के दोनों जो सदन है, जो दोनों के दोनों हाउसेज हैं, उनकी पावर सेम है, तो आपको यहां पर ध्यान रखना है दे हैव डिफरेंस, उनकी पावर्स में कुछ ना कुछ अंतर है, पावर्स में डिफरेंस है, पावर सेम नहीं है। पहला सवाल तो ये क्लियर हो गया। इसके बाद यहां पर एक नीचे चार्ट दिया गया है जिसमें हमें powers of Lok Sabha and Rajya Sabha दी गई है, ठीक है। इसको हम यहाँ पर जनरली थोड़ा सा जो दिया गया उसको पढ़ लेते हैं। हालांकि फिर से मैं वही कहूंगा, जब हम इस टॉपिक को अलग से अदर सोर्सेज से कवर करेंगे तो वहां पर हम इनको एक करके डिटेल में भी समझेंगे, ठीक है। लोकसभा की पावर्स क्या क्या है देखिए, Lok Sabha make laws on matters included in the union list and concurrent list, can introduce and enact money and non money bills, ठीक है। जितने भी तरीके के बिल्स होते हैं इंक्लूडिंग योर मनी बिल, यानी कि जो धन विधेयक होते हैं उनको भी लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, ठीक है। बाकी ये इस तरीके के मुद्दों पर कानून बनाते हैं जो हमारी यूनियन लिस्ट यानी कि लिस्ट वन और कंकरेंट लिस्ट यानी कि लिस्ट थ्री में सब्जेक्ट मैटर्स दिए गए हैं उनके ऊपर, ठीक है। इसके बाद it approves the proposals for taxation, budgets and annual financial statement, इस तरीके के प्रपोजल्स वगैरह जो है उनको अप्रूव करते हैं। Controls the executive by asking question, वही मैंने आपको बताया जो क्वेश्चन आवर वगैरह है वो, ठीक है। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछे जाते हैं, resolutions and motions and through no confidence motion, यानी कि जो अविश्वास प्रस्ताव होता है उसके थ्रू ये सरकार को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। आगे जाके हम इसको अभी अब बात करेंगे कि पार्लियामेंट्री के जो कंट्रोलिंग मेजर्स हैं या जो कंट्रोलिंग डिवाइसेस हैं वो क्या क्या है, उनमें से यही सारे के सारे चीजें जो है वो रहेंगी, ठीक है। संविधान को अमेंड भी कर सकते हैं, amends the constitution, approves the proclamation of emergency, कि आपातकाल को लगाने के संबंधी जो अप्रूवल वगैरह है वो भी ये दे सकते हैं। Elects the president and vice president and removes जजेस of supreme court and high court, ये भी कर सकते हैं। Establishes committees and commissions and consider their reports, ठीक है। कोई भी कमेटी बनानी है, कोई भी आयोग बनाना है, उसको बनाने का काम और उसकी जो रिपोर्ट्स वगैरह है वो कंसिडर भी लोकसभा में की जा सकती है। इसके बाद अगर हम राज्यसभा की पावर्स की बात कर लें तो considers and approves non money bills and suggest amendments to the money bills. ठीक है, मनी बिल्स को लेकर स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो राज्यसभा की पावर मनी बिल्स को लेकर काफी कम है। ठीक है, वो उस पर कोई चेंजेस नहीं कर सकते, वो उसको खारिज नहीं कर सकते, वो सिर्फ कुछ अमेंडमेंट्स जो है वो सुझाव दे सकते हैं, उनका सजेशंस दे सकते हैं, उसको मानना या नहीं मानना जो है वो लोकसभा के ऊपर है। तो राज्यसभा के पास मनी बिल को लेकर यानी कि जो धन विधेयक होता है उसको लेकर पावर्स काफी कम है। ठीक है, इसको भी हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लेकर पावर इनके पास भी सेम है, ये अप्रूव कर सकते हैं। Exercises control over executive by asking questions, introducing motion and resolution, ये भी पावर इनके पास सेम है। और ये पार्टिसिपेशन और रिमूवल में पार्टिसिपेट करते हैं, किसके इलेक्शन और रिमूवल में? प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, जजेस of the supreme court and high court. It can alone initiate the procedure for removal of the vice president. ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट के जो रिमूवल की प्रोसेस है उसको ये खुद भी इनिशिएट कर सकते हैं। ठीक है, can give the union parliament power to make laws on matter included in the state list, की स्टेट लिस्ट से संबंधित यानी कि जो हमारी सेकंड लिस्ट है, लिस्ट टू स्टेट लिस्ट, उस पर अगर कोई भी मैटर दिया गया है उससे संबंधित अगर ये लॉ बनाना चाहते हैं तो ये पार्लियामेंट को इस तरीके की पावर जो है वो दे सकते हैं। ठीक है, ये बात आप यहां तक समझ गए आई थिंक। इसके बाद हम लोग एक बात कर लेते हैं कि स्पेशल पावर्स ऑफ राज्यसभा क्या है, क्योंकि राज्यसभा के पास कुछ स्पेशल पावर्स भी हैं, उसको हम देख लेते हैं थोड़ा सा। बाकी फिर इसमें जो आगे किस तरीके से बिल वगैरह इंट्रोड्यूस होता है, क्या प्रोसीजर है पूरा का पूरा लॉ बनने की, उसको हम लोग जो है अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, स्पेशल पावर्स ऑफ राज्यसभा देखते हैं क्या है। As you know the Rajya Sabha is an institutional mechanism to provide representation to the states. हमने पहले ही बात की है राज्यसभा को क्या बोला जाता है, Rajya Sabha is not defined as Rajya Sabha in the constitution, वहां पर लिखा गया है काउंसिल ऑफ स्टेट्स। ठीक, तो काउंसिल ऑफ स्टेट्स का मतलब क्या है, ये रिप्रेजेंटेशन टू द स्टेट्स है। इसका पर्पस क्या है, is to protect the powers of the states, जो राज्यों की शक्तियां हैं उनको प्रिजर्व करना, उनको प्रोटेक्ट करना इसका काम है। Therefore any matter that affects the state must be referred to it for its consent and approval. ठीक है, कि अगर कोई भी ऐसा मुद्दा जो राज्यों से संबंधित है या जो राज्यों को प्रभावित करता है वो राज्यसभा को रेफर किया जाना चाहिए और उसके अप्रूवल के लिए और उसके कंसेंट के लिए। Thus, if the Union Parliament wishes to remove a matter from the state list over which only the state legislature can make laws to either the union list or concurrent list in the interest of the nation, the approval of the Rajya Sabha is necessary. तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है वो ये है कि अगर मान लीजिए यूनियन पार्लियामेंट ये चाहती है कि कोई भी ऐसा मैटर, स्टेट लिस्ट का कोई मैटर है, ठीक है, स्टेट लिस्ट का मैटर का मतलब क्या है कि उसके पास एक्सक्लूसिव पावर है उस मैटर के ऊपर लॉ बनाने की, कानून बनाने की, किसके पास, जो स्टेट legislature है उसके पास। लेकिन अगर यूनियन पार्लियामेंट ये चाहती है कि ये कोई ऐसा मैटर जो स्टेट लिस्ट में था जिसके ऊपर पावर थी कानून बनाने की सिर्फ और सिर्फ स्टेट legislature के पास, कि उसको या तो यूनियन लिस्ट में या फिर कंकरेंट लिस्ट में जो है वो इंक्लूड कर लिया जाए राष्ट्र हित को ध्यान में रखते हुए, तो इस तरीके का अप्रूवल जो है वो राज्यसभा ने देना नेसेसरी है। ठीक है, तो ये जो प्रोविजन है ये स्ट्रेंथ ऑफ द राज्यसभा को ऐड करता है, यानी कि इससे क्या होता है कि राज्यसभा की जो स्ट्रेंथ है, जो शक्ति है, वो बढ़ती है। However experience shows that the members of the Rajya Sabha represent their parties more than they represent their states. लेकिन ये भी एक बात है कि जिस तरीके से हमारे वहां मतलब चुनाव की प्रक्रिया तो दी गई है, लेकिन बात वही है कि पार्टी पॉलिटिक्स ज्यादा है, ठीक है, लोग अपने राज्यों का प्रतिनिधित्व करने की बजाय जो है यहाँ पर अपनी पार्टी का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। तो इसलिए बात फिर वही होती है कि अगर जिस पार्टी की मेजोरिटी होगी तो वही फिर वो पार्टी की तरह जिस तरीके से लोकसभा में चलता है कि जिस तरीके जिस पार्टी की मेजोरिटी है उसी की चीज़ें जो है वो अप्रूव होती हैं, उसी से संबंधित बिल वगैरह आते हैं, तो वही चीज़ बेसिकली फिर राज्यसभा में भी देखने को आज की डेट में मिल रही है। हालांकि अगर बात किया जाए तो राज्यसभा को बनाने के पीछे या राज्यसभा को जो एक काउंसिल ऑफ स्टेट्स का या हम कहेंगे जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टेट्स का एक दर्जा दिया गया था वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से फुलफिल नहीं हो पा रहा है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं power exercised only by the Lok Sabha, कुछ पावर्स ऐसी हैं जो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के पास है। Then there are powers that only Lok Sabha exercises. क्या है? The Rajya Sabha can not initiate, reject और अमेंड मनी बिल्स। वही मैंने आपको बताया जो मनी बिल्स होते हैं यानी कि जो धन विधेयक होते हैं उनको लेकर राज्यसभा के पास कोई भी पावर नहीं है, वो राज्यसभा में इनिशिएट भी नहीं हो सकते यानी कि इंट्रोड्यूस भी नहीं किए जा सकते हैं, राज्यसभा उनको रिजेक्ट भी नहीं कर सकती है और उनमें अमेंडमेंट्स या चेंजेस भी सजेस्ट, सिर्फ सजेस्ट कर सकती है, चेंजेस कर नहीं सकती है, ठीक। The council of ministers is responsible to the Lok Sabha and not Rajya Sabha. ये भी ध्यान रखनी है, जो हमने बात करी थी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो पार्लियामेंट के प्रति नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के प्रति है। यानी कि जो हमने बात की थी कि executive responsible to the legislature, उसमें जो वो legislature है वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा से संबंधित है, राज्यसभा से संबंधित नहीं है, ठीक है। इसलिए राज्यसभा जो है वो गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज भी नहीं कर सकती है, यानी कि उसकी आलोचना नहीं कर सकती है और उसको हटा भी नहीं सकती है, ठीक है। लोकसभा में तो जैसे हमने बात करी नो कॉन्फिडेंस मोशन वगैरह है, लेकिन राज्यसभा के पास इस तरह की चीज नहीं है, ठीक है। Can you explain why the Rajya Sabha is elected by MLAs and not directly by the people? ये बात सही है कि राज्यसभा जो है उनका इलेक्शन कौन करता है, राज्यसभा के सांसदों का इलेक्शन जो है वो एमएलएज यानी कि विधायक करते हैं, डायरेक्टली पीपल तो करते नहीं है। Therefore the constitution stopped short of giving certain powers to the Rajya Sabha. इसलिए थोड़ा सा राज्यसभा की जो पावर्स वगैरह है वो कम दी गई है, संवैधानिक है, ठीक है, संवैधानिक नहीं है, संविधान में लिखी गई है सारी की सारी पावर्स, तो उसके अकॉर्डिंग ही चीजें कम दी गई है। In a democratic form as adopted by our constitution the people are the final authority. Obviously बात है कि हमारा जो देश है, जैसे कि हम हमारे देश की बात भी है और बाकी अगर हम बात करें एज इन जनरल अगर लोकतंत्र, लोकतंत्र की या लोकतांत्रिक व्यवस्था की, तो वहां पर जो लोग हैं, जो पीपल है, वही फाइनल अथॉरिटी होते हैं। तो by this logic the representatives directly elected by the people should have the crucial powers of removing a government and controlling the finances. तो ये जो directly elected by the people के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं ये कौन है? ये are members of the Lok Sabha, not the Rajya Sabha, ठीक है, क्योंकि राज्यसभा एक तरीके से वही बात है कि डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं है, हालांकि एमएलएस द्वारा किए जाते हैं और एमएलएस को हम लोग डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, लेकिन फिर भी राज्यसभा के मेंबर्स तो अब क्या हो गए, वो इनडायरेक्ट हो गए, है ना। तो इसलिए उनको ज्यादा पावर इसलिए नहीं दी गई है क्योंकि जो डेमोक्रेटिक सेटअप की अगर हम बात करें तो उसमें लोग जो है वो मेन अथॉरिटी या फाइनल अथॉरिटी होते हैं और इसीलिए उन्हीं के पास पावर दी गई है कि वो सरकार को क्या कर सके, रिमूव कर सके और जो फाइनेंसेस वगैरह उसको कंट्रोल कर सके, ठीक है। In all other spheres including passing of non money bills, यानी कि कोई भी और ऑर्डिनरी बिल है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स है, and impeaching the president and removing the vice president, the powers of Lok Sabha and Rajya Sabha are co equal, ठीक है, कि इसके संबंधित जो भी पावर्स है, चाहे वो किसी और तरीके के बिल को इंट्रोड्यूस करने की बात हो या फिर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी कि संविधान में संशोधन करने की बात हो, राष्ट्रपति के महाभियोग इंपीचमेंट को लेकर बात हो या फिर वाइस प्रेसिडेंट को हटाने को लेकर बात हो, तो इस तरीके के मामलों में जो है लोकसभा और राज्यसभा की पावर जो है वो बिल्कुल सेम है, उसमें कोई अंतर नहीं है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना है कि लोकसभा के पास सबसे बड़ी एक पावर है जो राज्यसभा के पास नहीं है, वो है मनी बिल को लेकर। और दूसरी राज्यसभा के पास एक इंपॉर्टेंट पावर है कि अगर कोई स्टेट संबंधी कोई भी मैटर है, ठीक है, उसको अगर यूनियन लिस्ट में आपको इंक्लूड कराना है कोई भी स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट वहां से हटा के, तो उसके लिए राज्यसभा को उसकी कंसेंट और उसका अप्रूवल मिलना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए आज इस लेक्चर को इतना ही रखते हैं। इसमें जो आगे का पार्ट है कि how does the parliament make laws, पूरे का पूरा कि किस तरीके से बिल इंट्रोड्यूस होता है, किस तरीके से वो लॉ बनता है, किस तरीके से उसमें राष्ट्रपति की एसेंट वगैरह लगती है, ये सारी की सारी बातों को लेकर हम लोग इस चैप्टर को जो है अगले लेक्चर में आगे कंटिन्यू करेंगे। तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा Telegram का जो ग्रुप है that is OOkul G S U P S C discussion forum, इसको ज्वाइन करके आप पूछ सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको Telegram में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस पूरी की पूरी वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी Website पर अवेलेबल है। वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं, साथ ही चैप्टर वाइज नोट्स और क्विजेस भी प्रोवाइड हम लोग करा रहे हैं, ताकि आप लोग जो है नोट्स के थ्रू पढ़ सकें और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन, अपनी तैयारी को एसेस कर सकें। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप हमसे इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या बताना चाहें, तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का यूज़ भी कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें Facebook पे, Instagram पे, LinkedIn पे और Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।